सर जमीन हिंदुष्तान असलाम अलेकुम जैसा कि आप जानते हैं कि मैं हूँ डॉक्तर आरिफ कुरेशी और आप देख रहे हैं जी आरिफ दी यूटूब चैनल तो चाहिए दोस्तों आज मैं आपके बेतार औश्यदी से पर्चे कराने वाला हूं दोस्तों और वो औश्यद हो जाता है और अपनी मेहनत की गाड़ी कमाई खर्च करकर करकर के उसके बावजूद भी उसका ममाद आना बंद नहीं होता है दोस्तों तो मैं आपको बिलकुल निशुल की काम आने वाला मैं आपको बहतरी नोश्यदी बता रहा हूं दोस्तों एकर कोईश्ट है कि अभी है पड़ान दैर यहां तो नहीं भर रहा है कि आप इसाट लग जाती है उसका घ्रण बेंद भरते हैं तो दोस्तों के आपको पहिछ ना देता ओं और बिल्कुल जिस तरीके पतायें उसी तरीके से आपको इसका इस्तिमाल करना है दोस्तों तो यह देख लिजीगा यह इसके सफेद सफेद फूल होते हैं और डार्क बेतरी निकदम ग्रीन कलर लिए हुए इसकी पत्तियां होती हैं और इसे हम लोग अपनी भाषा में कहते हैं भ्रंग राज अब भ्र बाल भी जड़ रहे हो तो उसका अपयोग भी एक अलग तरीके से किया जाता है तो दोस्तों यह पहचान लीजिए यह भ्रंग राज हैं भ्रंग राज बारिश में आपको कहीं पर भी मिल जाएगा जहां पर पानी की नालिया होती हैं ऐसी जगह पर आपको बहुत ज़्या करना है कि भ्रंग राज की पत्यों को ले लेना है यह लेजिएगा यह देख लीजिएगा यह भ्रंग राज की आपको पत्तियां लेनी है और इसका रश निकाल करके आपको यह मान के चलिए कि 100 ml भ्रंग राज की पत्तियों का रश निकालने के बाद 200 ml आपको लेना है पै कलोंजी अगर आपको कलोंजी ना मिले तो आप 25 ग्राम कलोंजी का 30 ग्राम 25 ग्राम कलोंजी का तेल भी को मिला करके ले सकते हैं दोस्तों वैसे कलोंजी मिल जाए तो जादा बेतर अगर कलोंजी नहीं मिलती है तब ही आप इसके तेल का उप्यूग करें तो आपने ले लेनी है कलोंजी या कलोंजी का तेल एकी समान मातरा में ले ली जिएगा और उसके बाद इसमें आपको क्या लेना है दोश्तों बालों के लिए मैं आपको बता रहा हूं इसमें से बस आपको थोड़ा सा महीन पिसा हुआ यानि 10 ग्राम आपको काली मिर्च ले लेनी है और सभी को धीमी धीमी आज में पकाएं और जब पकते पकते ये लगे कि ये इसका रस पूरी तरीके से जल गया है तो कलोंजी अच्छी से जल गई तो इसको बिलकुल निकाल करके इसको छान ले और छानने के बाद ठंडा कर ले ठंडा करने के बाद इसमें देशी कपोर डाल करके अ भरते नहीं है और बहुत सारी एलोपैथी दवा आप खाका करके परिशान हो जाते हैं और बहुत सार ओइन्मेंट तो दोस्तों कोई बहुत बड़ा नुचका नहीं है जखम को बढ़ने के लिए इसके लिए आपको केवल और केवल इसकी ताजी पत्तियों का स्वरश इसकी सुबा दोस्तों सुबा आपको इसका रिजल्ट मिलेगा इसमें बहुत ही कुदरतनेक कुदरती गुड़ दी हुए हैं आपका गला सड़ा ममाद पी भाने वाला भी घाओ आपका एक से डेड़ हपते में पूरी तरीखे से ठीक हो सकता है दोस्तों अगर आपको जो इस हमा होगी काया सबसे उत्तम माया तो मिलता हूँ एक नई वीडियो में कि नहीं जानकारी के साथ तब तक के लिए आगया थे